सब्सक्राइब यह पताईए कि यूती है वह कईसे सूसाइड करी नहीं सकती है तो रीजन ही वहाँ से लुएक हम लोग बताया गया हम लोग पहले रह स्टार्टिंग में हम लोग को बताया कि के करेंड लगा है लिए जिस इनसान को करेंड लगता है बॉडी काला पड़ता है कुछ ना कुछ मार्ग सोते हैं वह भी ने था फिर पता चाहिए फांसी लगाने में तो मार्ग होता है ना कुछ उसका है तो वही है कि ना रीजन क्या है और सबसे बढ़ा कि अगर हुआ भी था हम लोग को कोई इनफॉर्म नहीं किया था कुछ तो करना चाहिए मताब वह सीधा तरह मडर किया है वह ना कुछ ना कुछ गलत किया इसलिए चुपाने के लिए लड़की के फैमिली वाले को किसी को इनफॉर्म नहीं किया वह यह हम लोग को ना किसी परीजन के तुरू मेरे जो रांची में चाचा रहते हैं उनको फोन आया ऐ शाइसे कुछ को वह है गलत हुआ है अब की भति जी के साथ फिर हम लोग को ना तुरंत सबना चाचा लोगा सब को इंफोर्म आ जैसे इनफॉर्म में दो बच के दस मिर्ट पंदरा मिर्ट में हम लोग को दा इंफॉर्मेशन मिला हम लोग तुरंत वहां से जमशेद पूर में हम लोग थे वहां से अमराची आए छे बजे तक पुलीस पहुंची हुई थी उसके बाद हमने देखा तो हमने पूरा बॉडी भी देखा मेरको कुछ कहीं भी कोई मार कोई चीज नहीं दिखा मुझे दोनों बचच बना उसके पाओं के पास रुप न था कोई आसपास के पड्रव zaten कि उस भी वहाओ पना था नहीं कि उस बच्चें को लोग सम्हालते हैं मैं तो कैसा मैं तो किसी से भी उनको ना लगाओ नहीं है हमेशा इंसान तो सब आसपास परड़ोस पर हमेशा लड़ाई जगड़ा होते रहता था हम आवाज सुनते रहते थे वगर आज ऐसा हो जाएगा वह सोच भी नहीं सकते इतना बड़ा कांड कर देगा कि कब हुआ था उनकी साध्य देज़ दियें तो मांगे उतना हम लोग दिए सब कुछ दिये उससामे कम ही नहीं कि अपने मूझ से बोलते थे हमका आपका लड़की पसंद नहीं है आप ले जाएक अभी बोलना चाहिए नहां लोकिन उनका आप्टी ति लड़की के साथ मारपीट किया जाता है तुम सुंदर नहीं है मेरे लाइक नहीं सिन चले जाघर है तुम इशी में उसको मेरा भविस के लिए चीनता है कि नो इनके हाथ में दे देंगे तो उसका भविस खराब हो जाएगा नहीं छोड़ेंगे अभी अभी बुद्धी नम्स को बात हुआ था उसे मामी हम बोले आ जाओ तो बोली नहीं मामी बोर्ड पर इच्छा है मैं नहीं आ सकती में बात करें तो जीने नहीं देगा इसलिए मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगी क्या आप लोगों को मालम चला कि मेरी बेटी इस दुनिया में नहीं रहे हमको तो बेटा मेरा ऑफिस में था उहां से जब बागे-बागे आया पोने चार बचे हमको तो तब पता चला चार पोने चार आप लोग इस लड़की के साथ जब मारपिट हो रही थी क्या अर्गोणे था नाम में के कई बार एक बार एक वार दर्ज नहीं केवल हम लोग इन्फार्म किये थे तो पुलिस गई थी पुलिस के जाने के बाद लड़की को किसी ने बोला जो की फैमिली में होता है ऐसे ज तो ऐसा मत करो जो एक बार हो जाने से परिवार का इज़त जाता है तुमको रहना तो उसी के साथ है इसके कारण वो अपना कदम पीछे ले ली पुलीस को बोली जो कि ये मेरा घर का मामला है ये बात करने पर पुलीस वापस चली गई फिर जब हम लोगों ने समझाया तो उन लिए इस बुद्वार को बीते हुए बुद्वार को हमसे जब बात हुई तो चाची दो दिन पहले लड़ाई हुआ था लेकिन फिर वो बोला जो कि हम बोले तो क्यों लड़ाई हुआ लड़ाई होने का रीजन क्या है तो छोटी-छोटी बाते पर बेड़ सिट है था लड़ाई है तुम मों लड़ाई है निकल जां तो ऑपनिकल कर कि आया यहां तब बोलती है तो नहीं है तेरा बाप बनाया है यह मेरा बाप का अगर जिस इनसान में यह thinking है जो कि यह मेरा बच्चा का बोड एक्जाम है, हम चाची के घर नहीं जा सकते हैं, यहां से टाटा नहीं जा सकते हैं, तो वो इनसान सुसाइड करेगा, और दूसरी बात, जब हम उसको बोले, जो बटा आप आजाएए तो आप आजाएए, छोड़ दीजे उलों को, तो नहीं हम आएगे, तो मेरा दोनों बच्चा को वो खा जाएगा, यह उसका स्टेटमेंट हमें पूरा दिखता है, जो कि वो लड़की सुसाइड नहीं कर सकती है, उसका मर्डर हुआ है, और वो जान बुझ कर रत्या हुआ है, अब उसके साथ बहुत ही मार पिठ हुआ है, लड़ कोई आता था, गाली गलोज करता था, बस एक ही चीज था, जो कि वो लड़की के फैमली को वो गाली देता था, जो कि हमारी बेटी को पसंद नहीं था, इसलिए वो नहीं चाहती थी, जो मेरा फैमली मेंबर यहां आए, और वो हम जब बोले, जो बेटा आप जाहिए, एक पर अरगुरत हाना में, आप इनफॉर्म तो कीजिए, तो वो डैरेक्ट एक ही बात बोलती थी, जो चाची, अगर हम इनफॉर्म करेंगे, कुछ होगा, उस वो जब फिर चूट के आएगा, तो कहीं मेरे चाचा को ना वो कुछ गलत करे, हम इस डर से हम नहीं कदम उठाते हम जेल रहे हैं, चाचा मेरा सुरक्षित हैं, हम सुरक्षित हैं, यह हम को यह बुद्वार को यह वाक के बोली है, अब इसके आगे तो पुलिस हाथ में ले लिए हैं, वो एरेस्ट भी हो गया है, लेकिन हम तो यहीं चाहते हैं, जो अच्छा से उसका धुलाई हो पहले, उसके मुह से सारा बात निकले, खुद धुलाई हो, और जो अरोसी परोसी है, उनसे भी बात चीत हो, क्योंकि जब हम वहां गया हैं, तब सभी ने मुझे यह का है, जो यह लड़का बहुत ही गाली दे दे कर, ऐसे सब्द बोला थे, जो एक हम सिक्षिका हैं, हम पुलिस मामले में जाना नहीं चाहते हैं, हम लें इतना तो बोल सकते हैं, यह आदमी सही नहीं था, बोले वो देखा जाएगा, अलागे इसका लड़की का है, उसका चचेरा भाई है, क्या कुछ आप लोगों को मालुम चला, क्या वज़ा रहा है कि लड़की सुसाइट कर ले या उसको मार दिया गया, देखिये, सबसे पहले तो कि यह घटना का का इंफ्परमेशन आराउंड दो अड़ाई बजे मिला मेरे फादर को, तो डारेक्ट लड़के से नहीं मिला इंफ्परमेशन, किसी थर्ड परसन से यह पता चला, कि ऐसा ऐसा वो लड़का होस्पि में गूम रहा था और उसने कोशिश किया कि इसको हम बिना किसी को बताए निकल जाए यह तो सबसे बड़ा एक मतलब है कि आप फैमली को नहीं बोलेंगे फैमली को इंफॉर्म भी नहीं करेंगे जैसे पापा पता चला तो फिर वह अपना इधा उदर से इंफॉर्मेशन लेने को सिस किये चीजों को घर के लोगों को बताए जो मेरे जो अपने भाई हैं उनको ख़वर गया फिर तो जो हमारे चाचा जमसेद्पूर में था हम यहां पर क्योंकि ऐसा लग रहा था कि ऐसा लग रहा था कि वह कोशिस कर रहा था पूरी तरह से परदा डालने का चीजों पर कि चुप-चाप हम इसको ले जाकर के गाउं में यह कहीं पर जला दें मिर्थक निशा का पति को अर्गोड़ा थाना परवारी ने गिरफतार कर के जेल भेजने की कोशिश कर रही है अभी फिलाल इस पूरे मामले में और चान बिन करती है पुलीस क्या कुछ सबुत मिलती है या नहीं यह देखनी वाली बात होगी सब्सक्राइब कर दो